आप सभी का स्वागत है आपके अपने रोजगार समाचार के चैनल cg jobs news पर। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि छत्तीसगढ़ में जो है शिक्षकों की भर्ती के लिए विज्ञापन जो है जारी हो गई है। लगभग चौदह हज़ार पाँच सौ अठहत्तर पदों के आसपास की जो है वैकेंसियाँ निकल चुकी हैं और इन पदों पर जो भर्ती की प्रक्रिया है वो प्रोसेस में है। अभी तक जो है आचार संहिता भी लागू हो गई है छत्तीसगढ़ में, आप सभी को मालूम है दस तारीख से जो है आचार संहिता लागू हो गई है छत्तीसगढ़ समेत पूरे देश भर में। और आचार संहिता लागू के बाद होने के बाद जो है लगभग ये होता है कि भर्तियां जो है निरस्त हो जाती हैं, लेकिन अभी तक जो है शासन के अंतर्गत में ऐसी कोई जानकारी या फिर नोटिफिकेशन जो जारी नहीं हुआ है जिसमें जो है भर्तियों को अभी रोक लगी हुई हो। बीच में अभी आया था कि एक न्यूज़ जो है वायरल हो रहा था जिसके कारण जो है आप सभी पर परेशानी हुआ होगा कि भर्ती प्रक्रिया रोक लग गई है, मगर वो जानकारी जो है गलत थी, फेक न्यूज़ थी। तो ऐसे ही फेक न्यूज़ से बचें। अभी तक जो है इस, इसको जो भर्ती प्रक्रिया पर रोक लगने के संबंध में अभी कोई भी निर्देश अभी तक नहीं प्राप्त हुआ है। जैसे ये भर्ती प्रक्रिया के बारे में वैकेंसी आप सभी को मालूम हुआ है, आप सभी जो है ये सोच करके परेशान हो रहे हैं कि इनका जो है शैक्षणिक योग्यताएँ और अर्हताएँ क्या होंगी, साथ ही साथ क्या इसमें जो है डी एड बी एड के लिए छूट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो आप जो है इस वीडियो को साथ में हमारे साथ बने रहिए, लास्ट तक बने रहिए। आप सभी को हम बताएंगे इस वीडियो में। तो आज के वीडियो का टॉपिक यही है, आप सभी को पूरी तरह से हम जो शैक्षणिक योग्यताएं हैं व्याख्याता से लेकर के सहायक शिक्षक तक की सारी शैक्षणिक योग्यताएं यहाँ पर डिटेल से आपको डील करके बताएंगे। और साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि इसमें जो है किसके लिए डीएड और बीएड की अर्हताएं नहीं मांगी गई है, ना ही टीईटी के लिए नहीं मांगी गई है, छूट दिया गया है। एक कहें तो डीएड और बीएड और टेट जो होती है शिक्षक पात्रता परीक्षा, उसमें पूरी तरह से छूट दे दिया गया है। तो वो कौन सा पद है जिसमें जो है डीएड और बीएड के लिए यहाँ पर छूट दिया गया है और उसका वैकेंसी आया हुआ है या नहीं आया हुआ है, तो यहाँ पर ज़रूर सुनिए। साथ में अगर आप ऐसे हैं जिसके जिसके पास जो है न डीएड है, न टीईटी है, ना फिर कोई बीएड है, या फिर ना कोई शिक्षक में जो है जो शिक्षा विभाग में जो है शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा होता है वो डिप्लोमा आपके पास नहीं है, लेकिन आप शिक्षक बनने का सपना देखते हैं, तो आपके लिए ये जो वीडियो है वो बहुत ही कारगर साबित होने वाला है। आप सभी को हम बताएंगे पूरे प्रूफ के साथ में कि जो है इसमें भर्ती हो रही है, लेकिन उसमें जो है डीएड और बीएड और टीईटी में इस नियम के आधार पर छूट दिया गया है। और आप जो है अगर आपके पास योग्यताएं हैं तो आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं बिना डीएड बीएड और बिना टीईटी पास किए। तो इस वीडियो में जो है हमारे साथ लास्ट तक बने रहिएगा, आपको समझने में इसमें सुविधा होगी। तो चलिए हम शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को मालूम ही है कि 5 मार्च 2019 को शिक्षा विभाग ने, स्कूल शिक्षा विभाग ने राजपत्र का प्रकाशन किया है, छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती तथा पदोन्नति नियम 2019। तो इस भर्ती तथा पदोन्नति नियम 2019 को प्रकाशित करने का मतलब यही है कि इसका जो भर्ती अभी होने वाला है रेगुलर शिक्षकों की, नियमित शिक्षकों की भर्ती छत्तीसगढ़ में, तो ये भर्ती जो होगी ये इसी आधार पर होगी, इसीलिए इसका जो है प्रकाशन किया गया है। इसके प्रकाशन होने के महज चार दिन के बाद में ही, यानी कि नौ तारीख को वैकेंसी आ गई है। तो ये स्पष्ट होता है कि वैकेंसी में जो है भर्ती अभी ये जो राजपत्र में प्रकाशन हुआ है छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती तथा पदोन्नति नियम 2019, इसी के आधार पर जो है भर्ती की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। और हम आपको जो जानकारी आज देने वाले हैं वो इसी राजपत्र के जो बारे में जानकारी देने वाले हैं। राजपत्र के बारे में जो है संबंधित जानकारी आप एक आपको एक वीडियो के बारे में Full Details उसका बताया गया था और आप सभी साथियों ने उसमें बहुत सारे साथियों ने देखा भी, पसंद भी किया, लाइक भी किया, शेयर भी किया। आप सभी साथियों को जो है धन्यवाद। अब आप जो है हम आज इस वीडियो में केवल और केवल शैक्षणिक योग्यताओं को ही लेकर के चलेंगे, तो देरी ना करते हुए चलिए साथी चलते हैं कि यहाँ पर जो है देख लीजिए आप, हम मोटी मोटी जानकारी बता देते हैं। ये जो है राजपत्र में प्रकाशित हुआ है स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत में पाँच मार्च 2019 को, और इसी अधिसूचना में दिया गया है Ded/Bed और शिक्षक पात्रता परीक्षा से छूट। और साथ ही साथ में आपको बताएंगे कि सहायक शिक्षक, व्याख्याता और शिक्षक बनने के लिए यहाँ पर कौन कौन सी शैक्षणिक योग्यताएँ हैं। तो तो दोस्तों इन नियमों को हम विस्तार से जानेंगे। इसके पूर्व हम सबको आपको ये बता देते हैं कि बहुत सारे साथी जो कमेंट करके पूछ रहे हैं कि सर जो वैकेंसी आई हुई है उसमें वर्ग तीन की वैकेंसी है कि नहीं, वर्ग दो की वैकेंसी है कि नहीं, वर्ग एक की वैकेंसी है कि नहीं। तो आप सभी को बता दें कि आप जो है वर्ग एक, दो और तीन को भूल जाइए, क्योंकि अब छत्तीसगढ़ में जो है रेगुलर भर्ती हो हो रही है, रेगुलर शिक्षकों की, नियमित शिक्षकों की भर्ती हो रही है शिक्षा विभाग के अंतर्गत में, स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत में। तो जो पहले होता था जिसे हम शिक्षाकर्मी कहते थे, शिक्षाकर्मी वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन के नाम से हम जिसको डिवाइड करते थे, तो अब ऐसी जो कोई रीति नहीं है। अब जो केवल और केवल नियमित शिक्षकों की भर्ती होगी और स्कूल शिक्षा विभाग के अधीन भर्ती होगी। तो जिसे हम पहले वर्ग तीन कहते थे उसे अभी जो है रेगुलर नियमित शिक्षक के नाम पर उसको जो है सहायक शिक्षक कहा जाता है। सहायक शिक्षक जो पहले वर्ग तीन हुआ करते थे उन्हें अब सहायक शिक्षक कहा जाएगा। और जो पहले हम वर्ग दो शिक्षक कहते थे उन्हें जो है शिक्षक कहते हैं। नियमित शिक्षक की भर्ती है तो शिक्षक का नाम उन्हें दिया गया है। और जो पहले हम वर्ग एक कहते थे तो अभी उसको जो है व्याख्याता कहा जाएगा। तो आप बिल्कुल भ्रम में ना रहें, अभी जो है तीनों की वैकेंसी आई हुई है, व्याख्याता के लिए, सहायक शिक्षक के लिए और शिक्षक के लिए, आपको इसमें क्लियर हो गया होगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं कि अनुसूची तीन के अनुसार यहाँ पर शैक्षणिक योग्यताएं दी होंगी। अगर आपने राजपत्र देखा होगा, और राजपत्र के लिए भी लिंक हमने दिया हुआ है एक वीडियो में, वहाँ पर भी आप अगर देखा होगा तो अनुसूची तीन का नियम आठ देखिए, वहाँ पर स्पष्ट कहा गया है कि सहायक शिक्षक के लिए जो है यहाँ पर परिशिष्ट एक के अनुसार में आपके पास शैक्षणिक योग्यताएं होनी चाहिए। तो आगे हम परिशिष्ट एक भी देखेंगे, वहाँ पर डिटेल से करेंगे। आगे देख लीजिए, सहायक शिक्षक विज्ञान या प्रयोगशाला के लिए यहाँ पर जो है जीव विज्ञान गणित विषय में उच्चतर माध्यमिक परीक्षा उत्तीर्ण। यहाँ पर केवल इतना ही कहा गया है कि प्रयोगशाला सहायक के लिए जीव विज्ञान गणित विषय के साथ उच्चतर माध्यमिक परीक्षा उत्तीर्ण, यानी कि आपका जो है जी जंतु विज्ञान या फिर मैथमेटिक्स, यानी कि जो साइंस का स्ट्रीम होता है, वो साइंस में सब्जेक्ट में आपका जो है बारहवीं पास केवल यहाँ पर कहा गया है। अन्य कोई यहाँ पर जो है शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर नहीं दिया गया है। तो अब आप इसका जो है जो मान के चलें, लेकिन जब तक इसका फुल नोटिफिकेशन नहीं आएगा तब यहाँ पर ये क्लियर नहीं हो पाएगा। जीव विज्ञान और गणित विज्ञान के साथ में यहाँ पर केवल और माध्यमिक परीक्षा कहा गया है। शिक्षक के लिए देख सकते हैं परिशिष्ट एक के वहाँ पर जो दो कॉलम होगा वो उसको हम डिटेल करेंगे, साथ में बने रहिएगा, वहाँ पर हम इसका डिफाइन करेंगे शिक्षक के लिए। और आगे जो है हम देख लीजिए कि यहाँ पर पीटीआई या फिर व्यायाम शिक्षक या फिर कोच के लिए जो निकला हुआ है वहाँ पर तो राजपत्र में स्पष्ट कहा गया है कि उच्चतर माध्यमिक परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए और साथ ही साथ में डी पी एड या फिर बी पी एड सहित में स्नातक होना चाहिए। यानी कि बारहवीं के बाद अगर आपने डीपीएड किया है, डिप्लोमा इन फिजिकल एजुकेशन, या फिर बीपीएड किया है, bachelor of physical education teacher, तो आपका यहाँ पर आप इसमें भर सकते हैं। यहाँ पर ना तो कोई डीएड, क्षमा कीजिए, ना तो यहाँ पर कोई शिक्षक पात्रता या अन्य किसी का जिक्र यहाँ पर नहीं किया गया है, लेकिन इसमें जो है हो भी सकता है जब तक इसका फुल नोटिफिकेशन नहीं आएगा तब ये क्लियर नहीं हो पाएगा। तो जो हमारे पास अभी क्लियर हो रहा है उसके बारे में हम आपको बताएंगे। अगला जो है व्याख्याता के लिए, व्याख्याता के लिए यहाँ पर देख लीजिए परिशिष्ट एक के जो तीन कॉलम है उसके अनुसार में, तो हम चलते हैं साथियों परिशिष्ट तीन में क्या दिया गया है वहाँ पर आप जा करके जो है व्याख्याता, सहायक शिक्षक और शिक्षक का जो क्वालिफिकेशन है उसे हम डील करते हैं। साथ ही साथ इसमें यह भी दिया है कि कृषि शिक्षक के लिए परिशिष्ट दो के अनुसार, परिशिष्ट एक में जो वहाँ पर दिया हुआ है उसके दो के अनुसार यहाँ पर लागू होगा। तो चलिए विलंब ना करते हुए हम वहाँ पर जाकर के जिसका जो है डिटेल्स ले लेते हैं कि परिशिष्ट एक में आखिर दिया क्या है। तो दोस्तों देख लीजिए ये परिशिष्ट एक है जो आपको राजपत्र में मिल जाएगा। राजपत्र में देख लीजिएगा एक सौ अंठावन कोष्टक में सैंतीस लिखा होगा, उस पेज में आप चले जाएंगे तो आपको यहाँ पर जो है मिल जाएगा। राजपत्र जो प्रकाशन हुआ है उसी के अंतर्गत में राजपत्र का एक स्पेशल वीडियो भी बना हुआ है, वहाँ पर भी आप उसको देख सकते हैं। तो परिशिष्ट एक में यहाँ पर दिया हुआ है न्यूनतम अर्हताएँ, उसको हम जो यहाँ पर डील करेंगे। तो देख लीजिएगा यहाँ पर दिया हुआ है कि सहायक शिक्षक आ, के लिए यहाँ पर न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ में, ध्यान दीजिएगा बहुत सारे साथी बार बार कमेंट करते हैं कि सर मेरा बारहवीं में जो है पचास प्रतिशत नहीं है तो क्या मैं फॉर्म भर सकता हूँ। तो यहाँ पर स्पष्ट कहा गया है कि पचास प्रतिशत अंकों के साथ में आपको जो है उच्चतर माध्यमिक यानी कि बारहवीं और साथ ही साथ में प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा, द्विवर्षीय डिप्लोमा, चाहे डीएड कहें या फिर डीएलएड जो डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन होता है, वो दोनों में से कोई भी एक आपके पास होना जरूरी है। तो बारहवीं में आपका यहाँ पर न्यूनतम पचास प्रतिशत अंक होने चाहिए। साथ ही साथ में आपको जो है डिप्लोमा इन एजुकेशन, चाहे डीएड हो या फिर डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन जो भी हो, यहाँ पर आपको करना जरूरी है। अगला जो है दूसरा पॉइंट देख लीजिए, यहाँ पर सेकंड पॉइंट को देखिएगा तो यहाँ पर लिखा है अथवा के बाद में कि न्यूनतम पैंतालीस प्रतिशत अंकों, अंकों के साथ में, अगर आपको पहला जो योग्यता नहीं है तो आपके पास पैंतालीस प्रतिशत अंक के साथ में, देख लीजिए अंकों में यहाँ पर छूट दिया गया है, उच्चतर माध्यमिक यानी कि बारहवीं या इसके बराबर में प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में कोई भी डिप्लोमा जिसे द्विवर्षीय डिप्लोमा के नाम से जाना जाता है, अध्यापिक शिक्षा परिषद द्वारा हो जो हो मान्यता प्राप्त हो, या फिर आपके पास में पैंतालीस प्रतिशत अंक होना चाहिए बारहवीं में, मतलब यहाँ पर कुछ छूट दे दिया गया है पचास प्रतिशत में पैंतालीस प्रतिशत अंक होना चाहिए, और शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा, चाहे उसे जो भी नाम से जाना जाता हो, चाहे यहाँ पर डीएड हो या फिर बीएड हो, तो उसे भी आप यहाँ पर भर सकते हैं। दूसरा पॉइंट हम यहाँ पर क्लियर हो जाता है। अगला जो देख लीजिए तीसरा पॉइंट जो है यहाँ पर, तीसरा पॉइंट ये कहता है कि न्यूनतम पचास प्रतिशत, अगर दूसरा जो पॉइंट आपके पास नहीं है या पहला नहीं है तो तीसरा यहाँ पर लागू होगा, न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ में उच्चतर माध्यमिक अथवा इसके समकक्ष एवं प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में बीएलएड में चार वर्षीय स्नातक। आप सभी को मालूम ही है कि अभी जो है आगामी एक दो तीन साल से जो है चार वर्षीय पाठ्यक्रम बी एल एड का जो चल रहा है, चाहे साइंस में हो या फिर आर्ट्स में हो, तो अगर आपने बारहवीं पास किया है पचास प्रतिशत अंकों के साथ में, बारहवीं में आपका फिफ्टी परसेंट मार्क होना जरूरी है। उसके साथ ही साथ में आपका जो है चार वर्षीय पाठ्यक्रम, स्नातक का जो चार वर्षीय पाठ्यक्रम लागू हो रहा है, जो चल रहा है अभी, वो बी एल एड जो चार वर्षीय कोर्स है वो आपके पास होना जरूरी है। अगला देख लेते हैं, अगर आपने के पास जो है तीसरा भी नहीं है तो आप चौथा यहाँ पर देख सकते हैं। चौथा लिखा हुआ है कि न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ में उच्चतर माध्यमिक अथवा समकक्ष तथा प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में विशेष शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा। यहाँ पर फिर अगर बोला जा रहा है चौथे पॉइंट में कि बारहवीं में पचास परसेंट अंक होना जरूरी है आपका। बारहवीं के साथ साथ में विशेष शिक्षा शास्त्र में जैसे होता है, जो फिजिकल एजुकेशन टीचर के शिक्षक होते हैं उनके पास रहता है ना फिजिकल विशेष शिक्षा शास्त्र में, तो वो विशेष शिक्षा शास्त्र में जो है कहने का मतलब ही है कि विशेष जो होता है diploma in physical education teacher या फिर जो दिव्यांग बच्चों के लिए बहुत सारे कोर्स चलाए जाते हैं वहाँ वो आप पाठ्यक्रम आपके पास जो है दो साल का यहाँ पर होना जरूरी है। साथ ही साथ बारहवीं में फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर चौथा आपके पास नहीं है तो यहाँ पर पांचवें पर भी क्लियर कहा जा रहा है कि स्नातक तथा प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में चाहे उसे किसी भी नाम से जाना जाता हो द्विवर्षीय डिप्लोमा। अब यहाँ पर ये जो है बीएड वालों के लिए है कि आपके पास आप ग्रेजुएशन होना चाहिए, स्नातक होना चाहिए, कोई भी विषय में स्नातक हो, और साथ ही साथ में शिक्षा शास्त्र में कोई भी डिप्लोमा, द्विवर्षीय डिप्लोमा, यहाँ पर क्लियर कर लीजिए अपने माइंड में कि आपका जो डीएड है वो भी यहाँ पर चलेगा और आपका जो अगर बीएड है वो भी यहाँ चलेगा। इसी आधार पर जो है बीएड वालों को छूट दिया हुआ है। आगे देख लेते हैं, अथवा जो है छठवें नंबर पर देख लीजिएगा कि न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों के साथ में स्नातक तथा बीएड अर्हता राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के साथ में मान्यता प्राप्त संस्था से स्नातक भी और कक्षा एक से पाँच तक पढ़ाने के लिए अध्यापक के रूप में पात्र होते हैं, परंतु उसे नियुक्ति के पश्चात जो है राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त प्राथमिक शिक्षा शास्त्र में छः महीने का एक विशेष कार्यक्रम पूरा करना होगा। यहाँ पर बीएड वालों को जैसे ही यहाँ पर प्राइमरी शिक्षक के लिए योग्यता उन्होंने दिया है तो एक शर्त यहाँ पर जारी कर दिया है कि आपका जो है ग्रेजुएशन है तो ग्रेजुएशन में आपको न्यूनतम पचास प्रतिशत अंक होने चाहिए। बहुत सारे साथी कमेंट कर रहे थे कि सर मेरा फोर्टी एट है, फोर्टी सेवन है, तो यहाँ पर देख लीजिए न्यूनतम पचास प्रतिशत अंक होने जरूरी हैं प्राइमरी शिक्षक बनने के लिए। और साथ ही साथ में आपका जो द्विवर्षीय पाठ्यक्रम में डिप्लोमा, चाहे डीएड कहें या फिर बीएड कहें, उसके साथ ही साथ में अगर आप प्राइमरी शिक्षक बन जाते हैं, अगर आपने बीएड किया है, आपके पास जो है फिफ्टी परसेंट मार्क्स है आपके ग्रेजुएशन में और आप प्राइमरी शिक्षक बन जाते हैं, तो आपको जो है नियुक्ति होने के बाद में छः महीने के भीतर में एक से पाँच तक पढ़ाने के लिए जो है राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के द्वारा एक मान्यता प्राप्त ब्रिज कोर्स का कार्यक्रम होता है। ब्रिज कोर्स जो छः महीने का होता है वो आपके पास यहाँ पर पूरा करना जरूरी होगा। अगला देख लेते हैं यहाँ सातवां क्या कहता है प्राइमरी शिक्षक बनने के लिए। सातवां जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट है और सभी के लिए लागू होता है कि राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा इस प्रयोजन के लिए जारी किए गए मार्गदर्शी सिद्धांतों के अनुसार समुचित सरकार द्वारा आयोजित अध्यापक पात्रता परीक्षा टीईटी में उत्तीर्ण। तो यहाँ पर आपको जो है शिक्षक पात्रता परीक्षा प्राथमिक शिक्षक बनने के लिए अनिवार्य है, आपको शिक्षक पात्रता परीक्षा पास करना जरूरी है। और यहाँ पर समुचित सरकार द्वारा आयोजित अध्यापक पात्रता परीक्षा कहा जा रहा है और राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त कहा जा रहा है। मतलब आप जो है या तो सी टेट पास कर लीजिए या फिर जो है सी जी टेट पास कर लीजिए, दोनों जो है यहाँ पर लागू होगा, दोनों यहाँ पर मान्य किया जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने तो कहा था कि डीएड और बीएड और शिक्षक पात्रता परीक्षा में छूट दिया गया है और आप जो बता रहे हैं तो सारे में तो सारा लागू है, यानी कि आप जो है उनको गलत जानकारी दे रहे हैं, ऐसा नहीं है, बिल्कुल आप साथ में बने रहिए। अब आपको जरूर बताएंगे कि कौन सा जो भर्ती है, कौन से शिक्षक की भर्ती है जिसके लिए पद भी निकला हुआ है और उसमें डीएड में छूट दिया गया है या फिर बीएड आपने नहीं किया है उसमें भी छूट दिया गया है और साथ ही साथ में शिक्षक पात्रता परीक्षा भी आपके पास नहीं है तो भी आप उसमें फॉर्म भर सकते हैं। तीनों के लिए आपको जो छूट किया गया है, तो जानने के लिए लास्ट तक हमारे साथ भी बनी रहिएगा। तो चलिए चलते हैं हम अगला जो है हम देख लेते हैं कि यहाँ पर जो है व्याख्याता के लिए कौन कौन सी क्वालिफिकेशन मांगी गई है, सबसे पहले हम व्याख्याता का देखेंगे, उसके बाद में जो है शिक्षक के बारे में हम चलते हैं। तो चलिए हम व्याख्याता के लिए देख लेते हैं। ये कि व्याख्याता के लिए जो है यहाँ पर कौन कौन सी क्वालिफिकेशन मांगी गई है, तो यहाँ पर स्पष्ट देख लीजिएगा आप, यहाँ पर लिखा हुआ है व्याख्याता के लिए तीन नंबर का जो है उसमें, तो यहाँ पर किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से द्वितीय श्रेणी में, याद रखिएगा सेकंड श्रेणी में कम से कम द्वितीय श्रेणी आपका होना जरूरी है। फिर बाद में आप कमेंट करके पूछते हैं कि सर मेरा परसेंटेज इतना है तो मैं पात्र होऊंगा या नहीं होऊंगा। तो यहाँ पर स्पष्ट कहा जा रहा है कि द्वितीय श्रेणी में निम्नलिखित विषयों में से किसी भी एक विषय में स्नातकोत्तर यानी कि आपका जो है पोस्ट ग्रेजुएशन और साथ ही साथ में आप लिख करके यहाँ पर दिया हो गया या तो समकक्ष पाठ्यक्रम या फिर बीएड एवं यानी कि बीएड लिखा हुआ है, एवं यानी कि बीएड जरूरी है, यहाँ पर बीएड को साथ में जोड़ा गया है। तो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से सेकेंड ग्रेड में आपको जो है स्नातकोत्तर यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन पास होना है, साथ ही साथ में आपको बीएड भी यहाँ पर जरूरी है। तो यहाँ पर क्लियर किया जा रहा है बीएड जरूरी है व्याख्याता के लिए। आगे देख लेते हैं यहाँ पर कौन कौन से हैं हमारे पास जो पद निकले हुए हैं, हम उन्हीं विषयों को लेकर के चलेंगे, उसी का डिटेल करेंगे। तो अंग्रेजी के लिए पोस्ट आया हुआ है, तो अंग्रेजी का जो विषय समूह है जिसको जो है अंग्रेजी के अंतर्गत लिया जाता है तो केवल अंग्रेजी को लिया जाता है। भौतिकी का वैकेंसी निकला हुआ है, तो भौतिकी में आपने अगर भौतिकी के अंतर्गत में क्या क्या आता है, भौतिकी आता है, इलेक्ट्रॉनिक्स का सब्जेक्ट आता है, एम्प्लॉयड भौतिकी आता है और न्यूक्लियर भौतिकी आता है। अगर आपने एमएससी में इनमें से कोई भी सब्जेक्ट लिया होगा तो आप भौतिकी के अंतर्गत में आएंगे और भौतिकी के लिए यहाँ पर जो है व्याख्याता बन सकते हैं अगर आपने बीएड किया हुआ है और सेकेंड ग्रेड में आपका जो है एमएससी क्लियर हुआ होगा। रसायन के लिए देख लीजिएगा, रसायन के लिए यहाँ पर रसायन और बायोकेमिस्ट्री को ही यहाँ पर साथ में दिया गया है। बायोकेमिस्ट्री या फिर रसायन विषय का अगर आपने एमएससी किया है तो आप यहाँ पर जो है व्याख्याता बन सकते हैं। अगला जो पद हम देखते हैं, क्योंकि वैकेंसी जिसका निकला हुआ है हम उसी को डिटेल करते हुए चलते हैं जिसका वैकेंसी अभी आया हुआ है। तो जीव विज्ञान का वैकेंसी आया हुआ है, इसमें जो है वनस्पति शास्त्र, प्राणी शास्त्र, लाइफ साइंस, जैविकी, अनुवांशिकी, जेनेटिक्स, सूक्ष्म जैविकी, माइक्रोबायोलॉजी, जैव प्रौद्योगिकी, बायोटेक्नोलॉजी, आणविक जीव विज्ञान, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, पादपकारिकी, प्लांट फिजियोलॉजी तथा स्नातक स्तर पर प्राणी शास्त्र तथा वनस्पति शास्त्र का विषय हो। ये सारे विषय में अगर आपने एमएससी किया है तो वो जीव विज्ञान के अंतर्गत में आएगा और जीव विज्ञान का जो पद यहाँ पर निकला हुआ है व्याख्याता के लिए, वहाँ पर आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं अगर आपने सेकंड ग्रेड में इन, इन विषयों में जो है अपना एमएससी क्लियर, क्लियर किया है और साथ ही साथ अगर आपके पास में बीएड की डिप्लोमा है तो। अब आगे देख लेते हैं, अगला जो पद निकला हुआ है वाणिज्य के लिए निकला हुआ है। वाणिज्य में यहाँ पर देखते हैं कि वाणिज्य में कौन कौन से विषय को यहाँ पर लिया जा रहा है। वाणिज्य में उन, उनके आधार पर जो यहाँ पर अकाउंटेंसी सहित वाणिज्य को लिया जा रहा है, फास्ट अकाउंटिंग को लिया जा रहा है, फाइनेंशियल अकाउंटेंसी के मुख्य विषय रहा हो, ये इतने सारे विषयों को यहाँ पर जो लिया जा रहा है। तो यहाँ पर देख लीजिएगा वाणिज्य विषय का भी बहुत सारा पद यहाँ पर आया हुआ है। वाणिज्य जो है लगभग कला के अंतर्गत में आता है। और अगला जो पद निकला हुआ है अभी जो पंद्रह हज़ार पदों पर भर्ती हो रही है, चौदह हज़ार पाँच सौ अठहत्तर पदों पर वैकेंसी आई है, उसमें गणित के लिए भी निकला हुआ है व्याख्याता के लिए। तो गणित के विषय के अंतर्गत में यहाँ पर गणित को लिया जा रहा है और एम्प्लॉयड गणित को लिया जा रहा है। गणित और एम्प्लॉयड गणित को यहाँ पर जो है लिया जा रहा है। तो ये तो है व्याख्याता की। अब आप फिर आपके मन में सवाल हो रहा हो कि सर यहाँ पर तो आपने व्याख्याता का भी बता दिया, अब कहाँ है, कौन से किसमें छूट दिया है, किस कौन से पद के लिए यहाँ पर जो है Ded/Bed में और टीईटी में छूट दिया है, मतलब ज़रूर आप जो है हमको घुमा रहे हैं इस वीडियो में और क्लियरली नहीं बता रहे हैं। तो जी नहीं, मेरे साथ बने रहिए, मैं कोई झूठ नहीं बोल रहा हूँ, बिल्कुल आपको जो है यहाँ पर एग्जैक्ट जानकारी दूंगा, आपको जो है बिल्कुल काम आए ऐसी जानकारी दूंगा। और छूट यहाँ पर दिया हुआ है राजपत्र के अनुसार में Ded/Bed और टीईटी में छूट दिया हुआ है। तो चलिए अब मैं आपको जो है शिक्षक के बारे में बता देता हूँ कि शिक्षक में जो है कहाँ पर किसको छूट दिया हुआ है। तो चलिए साथ में शिक्षक का जो यहाँ पर डिटेल्स है वो हम देख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर जो है शिक्षक के लिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर दूसरे कॉलम पर दिया हुआ है, मैंने सबसे पहले जो है आपको शिक्षक के सहायक शिक्षक के बारे में बताया, दूसरे में आपको व्याख्याता के बारे में बताया और लास्ट में लेकर के चल रहा हूँ शिक्षक के बारे में। यहाँ पर टिक भी लगा हुआ है, देख लीजिएगा। तो सबसे पहले जो है शिक्षक के लिए हम देख लेते हैं, यहाँ पर फर्स्ट रूल देख लीजिएगा, शिक्षक बनने के लिए क्या योग्यता है। स्नातक और प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में चाहे किसी भी नाम से जाना जाता हो। यहाँ पर एक और क्लियर कर लीजिए मेरे साथी लोग कि यहाँ पर जो है स्नातक यानी ग्रेजुएशन के साथ साथ में द्विवर्षीय डिप्लोमा जो है प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में, तो प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र कहने का अर्थ यही है कि डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन या फिर डिप्लोमा इन एजुकेशन, जिसे हम डीएड के नाम से भी जाने जाते हैं, जो प्राइमरी शिक्षक बनते हैं। अगर आपके पास जो प्राइमरी शिक्षक के लिए डीएड या फिर डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन है, अगर आपने डीएड कर लिया है और आपके पास ग्रेजुएशन हो गया है, यानी कि डी एड तो आपने कर लिया है, डी एल एड कर लिया, लेकिन आपके पास ग्रेजुएशन है, तो आप जो है वर्ग दो यानी कि जिसे हम शिक्षक कहते हैं, अभी के समय में रेगुलर शिक्षक कहेंगे, तो रेगुलर शिक्षक भी आप बन सकते हैं। बहुत सारे साथियों को ये रहता है कि नहीं सर, शिक्षक बनने के लिए जो है बीएड ही जरूरी होता है, तो यहाँ पर बीएड जरूरी नहीं है, ये क्लियर कर लीजिएगा कि यहाँ पर जो है आप अगर आपके पास में डीएड है लेकिन आपने ग्रेजुएशन कर लिया है या फिर डीएलएड है आपने ग्रेजुएशन कर लिया है, तो आप जो है वर्ग दो यानी कि शिक्षक जो होते हैं मिडिल टीचर, वो भी आप यहाँ पर बन सकते हैं। पहला नियम हमारा ये कहता है। अगला जो है नियम देख लीजिएगा, यहाँ पर स्पष्ट कहा जा रहा है कि न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ में स्नातक एवं शिक्षा बीएड में एक वर्षीय स्नातक, क्योंकि पहले जो है बीएड एक साल का होता था तो बहुत सारे साथियों ने वो भी करके रखा होगा। तो यहाँ पर दूसरा नियम यह कहता है कि न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ में फिफ्टी परसेंट आपका मार्क्स होना चाहिए। अब सारे सवाल करते हैं कि सेवेंटी एट, फोर्टी एट है, फोर्टी सेवन है, ऐसे नहीं, यहाँ पर स्पष्ट कहा जा रहा है फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए आपके ग्रेजुएशन में। साथ ही साथ में अगर स्नातक का आपने एक साल वाला बीएड किया है तो यहाँ पर लागू होगा, चलेगा। तो हमारा तीसरा नियम क्या कहता है देख लेते हैं। तीसरा नियम यह कहता है कि न्यूनतम पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ में स्नातक एवं शिक्षा में बीएड में एक वर्षीय स्नातक जो इस संबंध में समय समय पर जारी किया गया हो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता प्राप्त मानदंड तथा विनिमयों के यहाँ पर यहाँ पर प्राप्त होता है। तो यहाँ पर कुछ छूट भी दिया जा रहा है कि पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ में स्नातक हो और साथ ही साथ में शिक्षा शास्त्र में एक वर्षीय बीएड जो इस संबंध में समय समय पर जारी किए गए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा के नियम के अंतर्गत में लागू होता है। तो यहाँ पर कुछ छूट भी दिया जा रहा है तीसरे नियम के अनुसार में, और कहा भी जा रहा है कि यहाँ पर जो है दूसरे नियम में कि फिफ्टी परसेंट मार्क होना जरूरी है। और यहाँ पर यह भी स्पष्ट कहा जा रहा है कि पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ में जो है स्नातक एवं शिक्षा शास्त्र में एक वर्षीय बीएड में स्नातक होना जरूरी है। अगला देख लेते हैं हम चौथा नियम यह क्या कहता है। चौथा नियम यह कहता है कि फिफ्टी परसेंट अंकों के साथ में आपको उच्चतर माध्यमिक यानी कि बारहवीं, देख लीजिएगा अगर आपने बारहवीं किया है तो भी आप यहाँ पर जो है टीचर बन सकते हैं, मिडिल टीचर। लेकिन यहाँ पर ट्रीटमेंट कंडीशन है, देखते हैं आगे क्या है कि न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ में आपने बारहवीं पास किया हो, साथ ही साथ आपने चार वर्षीय जो अभी चार साल का कोर्स अभी चल रहा है बी ए बी एस सी और बी ए जो B A B A B S C होगा, और साथ में जो है जो है B S C B Ed, B A B Ed और बी एस सी बी एड, यानी कि आपका अगर बारहवीं में आर्ट्स सब्जेक्ट है तो आप बी ए बी एड करेंगे, अगर आपका बारहवीं में साइंस स्ट्रीम है तो बी एस सी बी एड करेंगे। तो चार चार वर्षीय पाठ्यक्रम अगर आपने किया है तो आप यहाँ पर जो है मिडिल टीचर भी बन सकते हैं। आगे हम देख लेते हैं यहाँ पर पाँचवा नंबर क्या कहता है, न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ में आपको स्नातक पास करना है और, और एक वर्षीय बीएड विशेष शिक्षा में, बीएड शिक्षा, विशेष शिक्षा कहने का मतलब है यहाँ पर जो है दिव्यांग बच्चों के लिए बहुत सारे विशेष पाठ्यक्रम होते हैं, उनके बारे में यहाँ पर कहा जा रहा है। साथ ही साथ में जो डीपीएड या फिर बीपीएड मैंने जो पहले बताया था, बीच, जो डिप्लोमा इन बैचलर आप जो फिजिकल एजुकेशन टीचर होता है, diploma in physical education teacher और बैचलर आप फिजिकल एजुकेशन टीचर, तो वो विशेष शिक्षा के अंतर्गत में आता है। लेकिन बारहवीं स्नातक में आपका जो है न्यूनतम फिफ्टी परसेंट मार्क्स यहाँ पर होना भी जरूरी है। यहाँ पर अगला छठवां नियम देख लीजिए। छठवां नियम यहाँ पर क्या कहता है, छठवां नियम ये कह रहा है कि राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा इस प्रयोजन के लिए जारी किए गए मार्गदर्शी सिद्धांतों के अनुसार में समुचित सरकार द्वारा आयोजित अध्यापक पात्रता परीक्षा टीईटी में उत्तीर्ण होना जरूरी है। यहाँ पर वर्ग दो शिक्षक बनने के लिए भी टीईटी में जो है आपको शिक्षक पात्रता परीक्षा जरूरी है, चाहे सी टेट हो या फिर सी टेट हो। अब तो आप पक्का बोल रहे होंगे सर आपने हमको जो है पूरा वीडियो भी दिखा दिया और लास्ट तक हमने पूरा वीडियो देख भी लिया और आपने जो हमको शुरू वीडियो के शुरू में कहा था कि हम आपको बताएंगे कि इसमें जो है शिक्षक पात्रता परीक्षा डीएड और बीएड में छूट दिया है, तो आपने तो पूरा पूरा हमको जो है ठग दिया। वीडियो को लास्ट तक हमने देख लिया, लेकिन यहाँ पर किसी भी भर्ती में जो है छूट नहीं दिया गया है। आप ज़रूर मेरे को ये बोल रहे होंगे, बहुत सारे साथी जो है चिल्ला भी रहे होंगे, नहीं आप मेरे साथ बने रहिए, आपको ज़रूर हम जो है सही जानकारी देंगे। तो देख लेते हैं नीचे में कौन से छूट दिया गया है। यहाँ पर देख लीजिए, उपरोक्त स्नातक उपाधि स्नातक के विषय के अनुसार रहेंगे। बहुत सारे सब्जेक्ट तो हैं स्नातक के, कौन से विषय साइंस की स्ट्रीम में आएंगे, कौन सा किसमें आएंगे, यहाँ पर देखते हैं। यहाँ पर जो है अंग्रेजी विषय के अंतर्गत में आपका अंग्रेजी साहित्य में स्नातक स्तर का एक विषय कम से कम होना चाहिए। सामाजिक विज्ञान के लिए यहाँ पर कौन कौन से विषय समूह वाले सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत कहलाएंगे, तो इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र अथवा राजनीति विज्ञान में कम से कम आपका एक विषय होना जरूरी है, तब आप जो है सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत में आएंगे। तो सामाजिक विज्ञान वाले साथी यहाँ पर देख लीजिएगा, आपका ग्रेजुएशन में अगर इतिहास है, भूगोल है, अर्थशास्त्र है, राजनीति विज्ञान है का कोई भी एक विषय है तो आप सामाजिक विज्ञान टीचर में यहाँ पर भर सकते हैं। जीव विज्ञान के लिए देख लीजिएगा, रसायन शास्त्र, वनस्पति विज्ञान, प्राणी विज्ञान, सैन्य विज्ञान एवं भूगर्भ विज्ञान में अगर आपका कोई भी एक विषय रहा होगा ग्रेजुएशन में तो आप जो है जीव विज्ञान टीचर के लिए वर्ग दो के लिए यानी कि शिक्षक के लिए वर्ग जो है यहाँ पर आप भर सकते हैं। गणित के लिए देख लीजिए, गणित के साथ में निम्नलिखित में से कोई भी एक विषय होना चाहिए, भौतिक हो, रसायन हो, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस, सांख्यिकी, सैन्य विज्ञान, भूगर्भ विज्ञान अगर आपका विषय है तो आप यहाँ पर जो है गणित के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अब साथियों यहाँ पर जो है मैं बात करूंगा छूट के बारे में, विशेष छूट के बारे में जिसको दिया गया है। लास्ट में आठवां नंबर, नौवां नंबर और दसवां नंबर देख लीजिएगा, क्योंकि नौवां और दसवां यानी संगीत शिक्षक के लिए यहाँ पर नहीं निकला हुआ है, दसवां तबला शिक्षक के लिए यहाँ पर नहीं निकला हुआ है। लेकिन जैसे कि मैंने कहा था कि पोस्ट निकला हुआ है और उसमें छूट भी दिया हुआ है, तो आठवां नंबर जो यहाँ पर टिक लगा हुआ है देख सकते हैं कृषि के लिए। तो कृषि के लिए यहाँ पर कृषि सब्जेक्ट वाले, कृषि का सब्जेक्ट हो उनको यहाँ पर भर सकते हैं। आपके जो है ग्रेजुएशन में आपको कृषि विषय होना जरूरी है, वो यहाँ पर भर सकते हैं आठवें नंबर पर, और उन्हें छूट भी दिया हुआ है। देख लीजिए, मैंने गलत नहीं कहा है। आप इसको जो है राजपत्र में एक बार मिलान करके देख सकते हैं। राजपत्र का लिंक जो है आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, और एक पहला वीडियो जो है जिसमें हमने पूरे डिटेल के साथ में बताया है राजपत्र के बारे में, वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर स्पष्ट कहा जा रहा है साथियों, देख लीजिएगा, सरल क्रमांक आठ से लेकर के दस में उल्लिखित विषय के शिक्षक हायर सेकेंडरी स्कूलों में नियुक्त होंगे, उनके लिए बीएड, डीएड एवं टीईटी की अर्हता आवश्यक नहीं होगी। यहाँ पर स्पष्ट टीप में कहा जा रहा है, टीप देख लीजिएगा, यहाँ पर मैंने इसको अलग से कहीं टाइप करके या हेरा फेरी करके यहाँ पर नहीं डाला है, राजपत्र में प्रकाशित है। राजपत्र में आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है आठवें नंबर पर कृषि का विषय दिया हुआ है, नौवें नंबर पर संगीत का विषय दिया हुआ है, दसवें नंबर पर तबला शिक्षक का दिया हुआ है। तो नौवें को छोड़ दीजिए, दसवें को छोड़ दीजिए, क्योंकि संगीत और तबला शिक्षक का भी वैकेंसी नहीं आया हुआ है। हमारे पास कृषि के लिए जो है यहाँ पर वैकेंसी आया हुआ है, और लगभग शिक्षक कृषि के लिए एक सौ छियानवे पद आए होंगे। पद का जो है आप जानकारी भी देख सकते हैं, इसका जो है इसी चैनल पर वीडियोज़ का बना हुआ है, बहुत सारे साथियों ने इसको देखा भी है, पूरा डिटेल उसमें दिया हुआ है, कौन कौन सी वैकेंसियाँ उसमें आई हुई है, किसके लिए क्या है, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। मैं यहाँ पर केवल पद बता दे रहा हूँ। शिक्षक के जो है कृषि के लिए वैकेंसी में एक सौ छियानवे पद के लिए वैकेंसी आई हुई है, और एक सौ छियानवे पद के लिए वैकेंसी आई हुई है, जिसमें यहाँ पर जो है स्पष्ट छूट दिया गया है कि सरल क्रमांक आठ से लेकर के दस, यानी कि आठवें में कृषि है, नौवें में संगीत है, दसवें में तबला है, उल्लिखित विषय के शिक्षक हायर सेकेंडरी स्कूलों में नियुक्त होंगे। हायर सेकेंडरी स्कूल में अगर आप नियुक्त होते हैं, यहाँ पर स्पष्ट कहा कहा जा रहा है कि अगर हायर सेकेंडरी स्कूल में अगर आप नियुक्त होते हैं, हायर सेकेंडरी स्कूल जो होते हैं आपको सभी को मालूम है, हायर सेकेंडरी स्कूल में अगर आप नियुक्त होते हैं तो उनके लिए बीएड यानी कि बीएड जरूरी नहीं है। अगर हायर सेकेंडरी में आप जा रहे हैं तो आपका पास अगर एग्रीकल्चर सब्जेक्ट है, आपने अगर बीएड नहीं किया है लेकिन आपने जो एग्जाम क्वालिफाई कर लिया तो आपका जो है यहाँ पर बीएड नहीं है, या फिर आप टीचर बन रहे हैं या फिर मिडिल स्कूल में जा रहे हैं, मिडिल स्कूल में अगर आप जा रहे हैं आपके पास डीएड नहीं है या फिर बीएड नहीं है तो आप वहाँ पर जो है टीचर बन सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपने टीईटी भी पास नहीं किया है, ये भी है टीईटी यहाँ पर देख लीजिए, एवं टीईटी की अर्हता आवश्यक नहीं होगी। अगर आपने तीनों क्वालिफिकेशन नहीं है आपके पास, बीएड नहीं है, डीएड नहीं है, आपने टीईटी भी पास नहीं किया लेकिन आपका एग्रीकल्चर सब्जेक्ट है और आपने जो है हायर सेकेंडरी का जो है परीक्षा भी होने वाला है उसको पास कर लिया, या फिर मिडिल का टीचर का परीक्षा पास कर लिया और टॉप रैंक में आ गए, तो आपका यहाँ पर टीचर बनना जो है फिक्स है, बन जाएगा यहाँ पर, क्योंकि छूट दिया गया है। इस नियम के आधार पर जो है आप यहाँ पर कहीं भी जा करके आप जो है अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर जो है छूट के भी पात्र होंगे। तो ये तो थी छूट के बारे में हमने बता दिया किस जो है कौन से विषय वाले शिक्षकों को भर्ती करने के लिए यहाँ पर छूट दिया गया है, स्पष्ट रूप से यहाँ पर निर्देशित कर दिया गया है। देख सकते हैं राजपत्र में इसका प्रकाशन भी हो चुका है और लगभग जो है इसी आधार पर शिक्षकों की भर्ती होगी, क्योंकि इसको प्रकाशित करने का मतलब भी यही है। अगर इसका कोई मतलब नहीं होता तो इसको प्रकाशन करने का भी कोई मतलब नहीं होता। जैसे आप सभी को पता ही है, यहाँ पर सहायक शिक्षक के लिए पाँच हज़ार पाँच सौ चार पद के लिए वैकेंसी आ गई है। शिक्षक वर्ग के लिए यहाँ पर पाँच हज़ार आठ सौ संतानवे जो कि सबसे ज़्यादा पद हैं, और व्याख्याता के लिए तीन हज़ार एक सौ सत्तर पदों पर वैकेंसी आ गई है। वैकेंसियों के Full Details के लिए चैनल पर वीडियो भी उपलब्ध है, आप वहाँ पर जाकर के उसे भी देख सकते हैं। तो उम्मीद करेंगे आप सभी को ये जो है शिक्षक शैक्षणिक अर्हताओं और विभिन्न योग्यताओं के संबंध में ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी, पसंद आई तो जरूर लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथियों के साथ भी शेयर कर दीजिए, हो सकता है उनके भी कुछ काम आ जाए। मिलते हैं ऐसे अन्य रोजगार समाचार और ढेर सारी जानकारियों के साथ में, तब तक दीजिए विदा। जय हिंद, वंदे मातरम।